Hello Students, मैं Veena Gupta आज आपको मैं BST बताने जा रही हूँ यह आप लोग के लिए बिलकुल नया सब्जेक्ट होगा क्योंकि अभी तक आप लोगों ने स्कूल में से नहीं पढ़ा होगा इसलिए Business Studies वो आपका है portion उसमें एक chapter आपको पढ़ना है Business ववसाए बिजनस क्या होता है आज उसके बारे में जापको बताना चाहते है Business and Introduction बिजनस में क्या होता है बिजनस में एक economic activity होती है जो कि बिजनस जो होता है वो business, profession और employment यानि आर्थिक रियाई जो होती है उसमें ववसाए, पेशा और employment इन तीनों का एक submission होता है या कह सकते हैं मिला जोला रूप होता है तो इस तरह से concept of business जो हम जानते हैं कि क्या होता है बिजनस की धारना क्या होती है ववसाए की धारना क्या होती है उसमें कहते हैं कि सबसे पहले होता है Some people are busy in producing things यानि कुछ व्यक्ति जो होते हैं वो वस्तों का उत्पादन करने में व्यस्त होते हैं दूसरा जो इसका होता है Some people are busy in buying and selling things यानि कुछ व्यक्ति जो होते हैं वो वस्तों के क्रेव विक्रेव में व्यस्त होते हैं Next is में जो इसका concept होता है बिजनस का वो होता है Some people are busy in profession of law यानि कुछ व्यक्ति जो होते हैं वो वकालत के काम में व्यस्थ होते हैं इसी तरह से सम पेपूल आर बिजिंग इन ट्रेटिंग पेशेंट्स जैसे करते हैं कुछ व्यक्ति लोगियों का इलाज करने में व्यस्थ होते हैं इसी तरह से कुछ व्यक्ति जो होते हैं सम पेपू कारेले में नौकरी कर रहे होते हैं उसी तरह से सम पेपूल आर बीजिंग इन प्रपरिगेटिंग रिलेजन यानि कुछ व्यक्ति धन प्रचार में व्यस्ट रहते हैं या कह सकते हैं कि वह उसका प्रचार और प्रसार करते हैं सुअग बजूते में देश की शेवा में व्यस्ट होते हैं इस तरह से मम कह सकते हैं कि बृष्प की जो पुझत होता है वह अलग होता है उसमें अपला हम एक थर्म के जोड़ते हैं कुछ उसे समयक्ते कांते या human activity भी कह सकते हैं यदि देखा जाये तो सभी क्रियाओं को मुख्यता दो भागों में बाटा जा सकता है एक ऐसी क्रियाएं होती है जिससे धन उपारज़ित किया जा सकता है और कुछ ऐसी क्रियाएं होती है जो धन उपारजन के लिए नहीं बल्कि मान सिंग संतुस्टी के लिकी जाती है जैसा हम लोग देखा कि पहली प्रकार की क्रिया को जैसे आर्थिक एकनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं तथा दूसरी प्रकार की जो क्रियाएं होती है उसे नन एकनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं इस तरह से हम जैसे जानते हैं कि some people are busy in producing things, some people are busy in buying and selling, some people are busy in profession of law, some people are busy in treating patients, some people are serving in factories और जो कह सकते हैं some people are serving government office ये सब जो होते हैं ये जनली एकनॉमिक एक्टिविटी के अंतरगात आते हैं उसी तरह से नन एकनॉमिक एक्टिविटी उसे कहते हैं जैसे हम कह सकते हैं तीन श्रेणियों में इसी होता है और फारी करनसी बिस्नस कहते है जो तो यानि पेशा कहते हैं ततievous श्यंती जो होती है इसको रोजगार एंप्लायमन्ट कह सकते हैं इस तरह से कह सकते हैं कि विभिन मानंवी क्रियाинойउं यह वरिगी करन होता है उसे हम इसे ग्राफ के दौरा ज्यादर कर सकते हैं संतुस्टी के लिए जो भी क्रियाएं की जाती है उसे हम मानवी क्रिया कहते हैं यानि अपनी कारे की आशक्ताओं के संतुस्टी के लिए जो एक्टिविटी करते हैं मानवी आशक्ता धन से संबंदित भी हो सकता है और मानशिक सांती से संबंदित हो सकता है इसमें दोनों भ मुल भागों में होता है धनकमाना होता है उसे आर्थी क्रिया कहते हैं जैसे पिस्त थे करने का काम करते हैं creevy करना थे द्यूप कमाने के लिए करते हैं या ईकनौमिक अग्टिवीटिटी यान धन कमाने से संब्दिन भी इन तो वैसाय का मतलब क्या होता है वैसा का मतलब पए घंड के लिए लाभ कमाने के लिए कि sachती जैसे कपड़े की या ट्रांस्पोर्ट आदी का जो काम होता है इसे हम कह सकते हैं कपड़े के दुकान पर क्या होता है कि वस्तूं का क्रैविक्र होता रहता है ट्रांस्पोर्ट पर क्या होता है वस्तूं और सिवाओं का माल मदब होने का काम होता है ट्रांस्पोर्ट में कोई नहीं बेशती ब लाब अर्जन करने के लिए जो निरंतर काम किया जाए वस्तों का उत्पादन भी हो सकता है ग्रह भी ग्रह हो सकता है वैसे क्रिया को या वैसी अक्टिविटी को हम बिजनस अक्टिविटी या बिजनस कह सकते हैं दूसरा है प्रोफेशन या पेशा पेशा का मतलब क्या होता जैसे हम लोग देख रहे हैं उसमें पेशे का मतलब होता है उस आर्थी क्रिया से होता है या economic activities होता है जो एक विशेश ग्यान तता कुशलता प्राप्त वेक्ति द्वारा समाज के विभिन वर्गों को निस्पक शेवा के लिए की जाती है जैसे कह सकते हैं उसमें लेकिन एक जाता है कि विश्चेश ग्यान और कुशलता यानि स्किल होना चाहिए और उसमें उसको ग्यान होनी चाहिए वैसे वीकति-वेक्ति-वारा समाज में जो कह सकते हैं कि विभिन वर्गों को निस्पक शेवा दी जाती है उसे हम profession कह सकते हैं जैसे वकालत होता है यानि law कह सकते हैं medical हो सकता है यानि medical जो देते हैं या doctor को कह सकते हैं तीसरा जैसे हम कहते हैं Chartered Accountancy यह जो होते हैं यह इसके कि इंप्लाइमेंट से क्या मतलब निकलता है या रोजगार से क्या मतलब होता है एक विशेव समझा ता जिसके नंतरगत क्या होता है कि पारिश्रमिक या रिमुनूरे शन के बदले दूसरों के लिए काम की जाती है जैसे सरकारी कारेयल organization में नौकरी की जाता है नौकरी की जाती है उसे हम इंप्लाइमेंट के अंतरगत लाते हैं यानि कह सकते हैं विशेश समझाता है जिसमें क्या होता है काम के बदले में एक रेमुनरेशन दी जाती है इस तरह से हम दो देखते हैं कि human activity में ये तीनों activity शामिल हो सकते हैं business हो गया profession हो गया employment हो और non economic activity का मतलब क्या होता है जैसे हम देख रहे हैं इसमे non economic activity का मतलब होता है कि वे क्रियाएं जिनका उद्देश धन कमाना नहीं होता बलकि अनार्थिक क्रियाएं होती हैं जैसे धर्म का प्रचार करना देश सेवा करना इत्यादी जो होता है उसे non economic activity में कहते हैं जिसमें पैसे कमाया नहीं जाते हैं बलकि social work या अपनी मानचिक संतुस्टी के लिए या जो किया जाता है उसे मानचिक शांतिक लिए किया जाता है उसे हम non economic activity कहते हैं इस तरह से आज हमने देखा कि वैवसाय क्या होता और उसके क्या concept होते हैं और उसे किन-किन भागों में बाटा जा सकता है आज हम लोग इतना ही रखते हैं नेक्स्ट फिर हम लोग इसमें आगे continue करेंगे ओके थैंक यू